आज हम मैंगो फ्लेवर वाला डोनट्स बना के तैयार करेंगे। ज़्यादातर फ्लेवर डोनट्स में हम एसेंस डाल के उसका फ्लेवर चेंज करते हैं, लेकिन इसमें हम रियल मैंगो पल्प डाल के ये डोनट्स बना के तैयार करेंगे। तो चलिए recipe देख लेते हैं। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और राइट साइड में जो बेल का आइकन है उसको ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंच सके। एक टीस्पून ले लेंगे एक्टिव ड्राई यीस्ट। तो इसमें अभी ऐड करेंगे आधा कप गुनगुना पानी और इसको भीगने के लिए हम रख देंगे। दो कप मैदे में हम डालेंगे एक टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। अभी ले लेंगे two tablespoon sugar powder. Dry yeast की घोल को ऐड करेंगे और वन फोर टी स्पून नमक ऐड करेंगे। ये मैंने दो मीडियम साइज आम का पल्प निकाल के रखी हूँ। आम की रस को अभी मैदे में ऐड करेंगे। सब इंग्रेडिएंट्स को मिलाते हुए अच्छे से गूंद लेंगे। इसमें मैंने दो कप मैदे के लिए दो मीडियम साइज मैंगो का पल्प निकाल के लिया है। अगर आपको लगे मैदा थोड़ा सूखा हो रहा है, अच्छे से डो नहीं बन रहा है, तो आप उसमें कुछ टेबल स्पून डाल सकते हैं नॉर्मल वाला दूध, जो कि बॉयल्ड हो और नॉर्मल टेम्परेचर में हो। जब अच्छे से डो का आकार ले लेगा मैदा, उसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा करके ऑयल डाल और बीच-बीच में हाथ में ना चिपके इसलिए थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालते रहना है। आटे को चिकना होने तक हम अच्छे से गूंद लेंगे। आटा को गूंदने के बाद थोड़ा सा ड्राई फ्लोर डाल के इसको हम बेलेंगे। ठीक वाला एक रोटी बनाएंगे। अभी मैं इसको कुकी कटर की मदद से कट करूंगी। आप चाहे तो कोई ग्लास या आपके पास डोनट्स कटर अगर होगा तो उसमें भी कट कर सकते हो। और बीच वाला हिस्सा को मैं एक बटर की कैप से कट कर रही हूँ। प्लेट के ऊपर एक बटर पेपर पीस ऐड करेंगे और कटी हुई डोनट्स को उसके ऊपर रखेंगे। हर डोनट्स के बीच में जैसे आधा आधा इंच गैप रहना चाहिए। साइड में से बचा हुआ जो रोटी है उसको अच्छे से और एक बार गूंद लेंगे और उसमें से भी कुछ डोनट्स बना देंगे।
कटी हुई डोनट्स पीसेस के ऊपर थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। अभी हम इसको कवर करके दो घंटे तक कोई भी गर्मी जगह में रख लेंगे। दो घंटे बाद अभी चेक करेंगे। डोनट फर्मेंट होके डबल हो चुका है साइज़ में तो अभी इसको हम फ्राई करेंगे। स्लो मीडियम फ्लेम में मैंने रिफाइंड ऑयल को गर्म किया है। तो जितना आएगा कढ़ाई में उतना डोनट्स हमको डालना है। ज़्यादा डोनट्स भी नहीं डालना है, नहीं तो वो चिपक के अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएगा। डोनट्स तलने के लिए हमको हल्का गुनगुना वाला ऑयल चाहिए। बालूशाही वगैरह तलने के लिए ऑयल जितना गर्म चाहिए, बस उतना गुनगुना वाला ऑयल चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म हो जाएगा ऑयल तो डोनट्स अच्छे से कुक नहीं हो पाएगा, उसका ऊपर का भाग ना जल जाएगा और अंदर का कच्चा रह जाएगा। डोनट्स को तलने के लिए दो से तीन मिनट लगता है तो अभी डोनट्स अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसको प्लेट में ले लेंगे। अभी डोनट्स थोड़ा सा गुनगुना है तो जब गुनगुना होगा उसके ऊपर ऐड करेंगे शुगर पाउडर। आधा कप शुगर पाउडर मैंने लिया है, सारी की सारी डोनट्स के ऊपर शुगर पाउडर का एक कोटिंग पहले दे देंगे। अभी हम डार्क चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए डबल बॉयलर सिस्टम यूज़ करेंगे। तो एक ग्लास बाउल में हम डार्क चॉकलेट की पीसेस को ले लेंगे और इसको मेल्ट करेंगे। डार्क चॉकलेट को मेल्ट होने के लिए 20 से 25 मिनट लगता है। चॉकलेट मेल्ट होने के बाद एक डिस्पोजेबल कोन में हम चॉकलेट को ले लेंगे। कोन के ऊपर भाग से थोड़ा सा कट करेंगे और डोनट्स के ऊपर अपनी मनचाही डिजाइन में चॉकलेट का लेयर देंगे। चॉकलेट को कोन में ना भर के भी आप डोनट्स को डायरेक्ट चॉकलेट में डीप करके भी कोटिंग दे सकते हो। तो सारी की सारी डोनट्स के ऊपर मैंने डिजाइन बना दिया है। अभी हमारा मैंगो फ्लेवर डोनट्स बन के तैयार है। इसका फ्लेवर जितना अच्छा है, ये देखने में भी उतना अच्छा है और खाने के लिए तो ये बहुत ही टेस्टी है। फ्रोज़न वाला मैंगो पल्प या फ्रेश मैंगो पल्प दोनों से हम ये डोनट्स बना सकते हैं, लेकिन फ्रेश वाला मैंगो पल्प से ये ज़्यादा अच्छा बनता है।